सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो हमें भी, हमें कभी भी अपने विद्वता और अपनी साधना पर घमंड नहीं करना चाहिए। तो आइए कबीर दास जी की एक कथा आज आपको हम सुनाते हैं। तो संत कबीर दास जी गाँव के बाहर झोपड़ी बनाकर अपने पुत्र कमाल के साथ रहते थे। कबीरदास जी के का रोज का नियम था कि वो सवेरे नदी में स्नान करके और गाँव के सभी मंदिर में जाते थे और वहाँ भजन में बैठते थे और देर शाम घर लौटते थे। वह अपने नित्य नियम से गाँव में निकले थे। इधर पास के गाँव के एक जमींदार का जवान लड़का मर गया। उसके घर में कोहराम मचा हुआ था। आखिर में किसी ने सुझाया कि गाँव के बाहर जो बाबा रहते हैं उनके पास ले चलो, शायद वह कुछ कर दें। सब तैयार हो गए। लाश को लेकर पहुँचे कुटिया पर। देखा बाबा तो है नहीं, अब क्या करें। तभी कमाल जी आ गए। उनसे पूछा कि बाबा कब तक आएँगे। कमाल ने बताया कि अब उनकी उम्र हो गई है, सब मंदिरों के दर्शन करके लौटते लौटते उन्हें रात हो जाती है। आप बोलिए कि आपको काम क्या है। लोगों ने लड़के के मरने की बात बता दी। कमाल ने सोचा कि कोई बीमारी होती तो ठीक था, पर तो मर गया है, अब क्या करें। फिर भी सोचा लाओ कुछ उपाय करके देखते हैं, शायद कहीं बात बन जाए। कमाल ने कमंडल उठाया, लाश की तीन परिक्रमा की, फिर तीन बार गंगा जल का कमंडल से छींटा मारा और तीन बार राम नाम का उच्चारण किया। लड़का देखते ही देखते उठकर खड़ा हो गया। लोगों की खुशी की सीमा न रही। इधर कबीरदास जी को किसी ने बताया कि आपके कुटिया की ओर गाँव के जमींदार और सभी लोग गए हैं। कबीर जी तेज कदमों से बढ़ने लगे। उन्हें रास्ते में ही लोग नाचते कूदते मिले। कबीर जी कुछ समझ नहीं पाए। आकर कमाल से पूछा कि क्या बात हुई। तो कमाल तो कुछ और ही बताने लगा। बोला, गुरुजी आप बहुत दिन से आप बोल रहे थे ना कि तीर्थ यात्रा पर जाना है, तो अब आप जाओ यहाँ तो मैं सब संभाल लूंगा। कबीर जी ने पूछा कि क्या संभाल लेगा। कमाल बोला, बस यही मरे को जिंदा करना, बीमार को ठीक करना, ये तो सब अब मैं ही कर लूंगा। अब आप तो यात्रा पर जाओ जब तक आपकी इच्छा हो। कबीर ने मन ही मन सोचा कि चेले की सिद्धि तो प्राप्त हो गई है, पर सिद्धि के साथ ही इसे घमंड भी आ गया है। पहले तो इसका ही इलाज करना पड़ेगा, बाद में तीर्थ या-, यात्रा होगी, क्योंकि साधक में घमंड आया तो साधना समाप्त हो जाती है। कबीरदास जी ने कहा, ठीक है, आने वाले पूर्णमासी को एक भजन का आयोजन करके निकल जाऊंगा यात्रा पर। तब तक तुम आसपास के दो चार संतों को मेरी चिट्ठी जाकर दे आओ, भजन में आने का निमंत्रण भी देना। कबीर जी ने चिट्ठी में लिखा था, कमाल भयो कपूत, कबीर को कुल गयो डूब। कमाल चिट्ठी लेकर गया एक संत के पास। उनको चिट्ठी दी, चिट्ठी पढ़ के वह समझ गए। उन्होंने कमाल का मन टटोला और पूछा कि अचानक ये भजन के आयोजन का विचार कैसे हुआ? कमाल ने अहंग के साथ बताया, कुछ नहीं, गुरुजी की लंबे समय से तीर्थ पर जाने की इच्छा थी, अब मैं सब कर ही लेता हूँ। तो मैंने उन्हें कहा कि अब आप जाओ, यात्रा कराओ। तो वह जा रहे हैं और जाने से पहले भजन का आयोजन है। संत दोहे का अर्थ समझ गए। उन्होंने कमाल से पूछा कि तुम क्या क्या कर लेते हो? तो बोला, वही मरे को ज़िंदा करना, बीमार को ठीक करना जैसा काम। संत जी ने कहा कि आज रुको और शाम को यहाँ भी थोड़ा चमत्कार दिखा दो। उन्होंने गाँव में खबर करा दी। थोड़ी देर में दो तीन सौ लोगों की लाइन लग गई। सब नाना प्रकार की बीमारी वाले। संत जी ने कमाल से कहा, चलो इन सब की बीमारी को ठीक कर दो। कमाल तो देख के चौंक गया, अरे इतने सारे लोग हैं, इतने लोगों को कैसे ठीक करूँ, यह मेरे बस का नहीं है। संत जी ने कहा, कोई बात नहीं, अब ये आए हैं तो निराश लौटाना ठीक नहीं, तुम बैठो। संत जी ने लोटे में जल लिया और राम नाम का एक बार उच्चारण करके छींट दिया। एक लाइन में खड़े सारे लोग ठीक हो गए। फिर दूसरी लाइन पर छींटा मारा, वे भी ठीक। बस दो बार जल के छींटे मारकर दो बार राम बोला तो सब ठीक होके चले गए। संत ने कहा कि अच्छी बात है कमाल, हम भजन में आएँगे, पास के गाँव में एक सूरदास जी रहते हैं, उनको भी जाकर बुला लाओ। फिर सभी इकट्ठे होकर चलते हैं भजन में। कमाल चल दिया सूरदास जी को बुलाने। सारे रास्ते सोचता रहा कि ये कैसे हुआ कि एक बार राम कहते ही इतने सारे बीमार लोग ठीक हो गए। मैंने तीन बार प्रदक्षिणा की, तीन बार गंगा जल छिड़क कर तीन बार राम नाम लिया, तब बात बनी। यही सोचते सोचते सूरदास जी की कुटिया पर पहुँच गया। जाके सब बातें बताई, क्यों आना हुआ। कमाल सुना ही रहा था कि इतने में सूरदास बोले, बेटा जल्दी से दौड़ के जा, टेकरी के पीछे नदी में कोई बहा जा रहा है, जल्दी उसे बचा ले। कमाल दौड़ के गया, टेकरी पर से देखा नदी में एक लड़का बहा आ रहा था। कमाल नदी में कूद गया और लड़के को बाहर निकालकर अपनी पीठ पर लाद के कुटिया की तरफ़ चलने लगा। चलते चलते उसे विचार आया कि सूरदास जी तो अंधे हैं, फिर उन्हें नदी और उसमें बहता लड़का कैसे दिख गया। उसका दिमाग सुन हो गया। लड़के को भूमि पर तो देखा कि लड़का मर चुका था। सूरदास ने जल का छींटा मारा और बोला, रा। तब तक लड़का उठ के चल दिया। अब तो कमाल अचंभित कि अरे इन्हें तो पूरा राम भी नहीं बोला, खाली रा बोलते ही लड़का ज़िंदा हो गया। तब कमाल ने वह चिट्ठी खोल के खुद पढ़ी कि इसमें क्या लिखा है। जब उसने पढ़ा तो सब समझ में आ गया। वापस आके कबीरदास जी से बोला, गुरुजी संसार में एक से एक सिद्ध हैं, उनके आगे मैं कुछ नहीं हूँ। गुरुजी आप तो यही रहिए, अभी मुझे जाकर भ्रमण करके बहुत कुछ सीखने समझने की ज़रूरत है। कहने का तात्पर्य है कि गुरु की कृपा से सिद्धियाँ मिलती है, उनका आशीर्वाद होता है तो साक्षात ईश्वर आपके साथ खड़े होते हैं। गुरु गुरु ही रहेंगे, वह शिष्य के मन के सारे भाव पढ़ लेते हैं और मार्गदर्शक बनकर अपने शिष्य को पतन से बचाते हैं। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।